नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, एसएमएस कंपनी जो nagpur की कंपनी है और एक बड़े पॉलिटिशियन की कंपनी है, उसके बारे में लगातार हमने हर एपिसोड में सिर्फ सच दिखाया है और ये सच के तह तक जाने के लिए हम nagpur से यवतमाल पहुँचे, यवतमाल के दिग्रस तहसील पहुँचे, जहाँ पे एसएमएस कंपनी जो नागपुरी कंपनी है उसके करारनामे और कारनामे की सच्चाई देखने जब हम पहुँचे तो वहाँ जाने के बाद ये पता चला कि वहाँ जो तहसीलदार है प्रवीण धानोरकर जी, वो अभी जून जुलाई में ज्वाइन हुए हैं, लेकिन खनन जून जुलाई नहीं बल्कि पिछले एक दो सालों से अवैध खनन एसएमएस कंपनी द्वारा वहाँ किया गया है। इस संबंधित हमने प्रवीण धानोरकर जी से बातचीत की, उन्होंने तहसीलदार है वहाँ के, उनसे हमने बातचीत की और बातचीत करने के बाद उनका क्या कहना है, वो किस तरीके से कार्रवाई करेंगे, वो सारी बातें हम उनसे बातचीत की जो आपसे हम दिखाते हैं। दोस्तों, पिछले कई एपिसोड में हमने लगातार आपसे ये बातचीत की और आपको बताया है कि nagpur की SMS infrastructure limited company Yavatmal ज़िले के दिग्रस तहसील में अवैध खनन किया है और ये खनन कई एकड़ में किया गया है, एक दो एकड़ नहीं बल्कि प्रथम चरण में पाँच एकड़ में खनन किया गया और जिसको लेकर के दिग्रस तहसील द्वारा कोई ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी भी प्रकार की कोई परमिशन यहाँ से नहीं दी गई है, लेकिन इसके बावजूद पिछले प्रथम चरण में पाँच एकड़ का खनन इनके द्वारा कर लिया गया और जिसको देखते हुए हम यवतमाल जिले के दिग्रस तहसील में कार्यालय में पहुंचे हैं और यहां हम यहां के तहसीलदार प्रवीण धानोरकर जी से बातचीत करेंगे, उनसे सवाल पूछेंगे कि आखिर इस पे कार्रवाई कब होगी और इसके ऊपर क्या कार्रवाई होने वाली है। दोस्तों, ये सवाल, ये जवाब अपनी जगह उचित है और ये पूछना हमारा कर्तव्य भी है, लेकिन सवाल, सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर SMS infrastructure limited company जैसी बड़ी कंपनियों को आखिर हिम्मत कैसे होती है कि वो इस तरीके से अवैध तरीके से खनन कर सके। इसके पीछे सबसे बड़ा कारण क्या है, इस पे भी हम आने वाले समय में जरूर चर्चा करेंगे, इसके तह तक जाएंगे और जो भी जानकारी होगी सच सिर्फ बीसीएन आप तक लेकर आएंगे। लेकिन आज हम प्रवीण धानोरकर जी जो यहाँ तहसीलदार हैं उनसे बातचीत करते हैं और बातचीत में क्या बातचीत होती है वो हम देखते हैं। अ, सर, एसएमएस कंपनी nagpur की जो है जिसके, जिसकी वजह से यहाँ पे ऐसा अवैध खनन किया गया है दिग्रस में जुमा मस्जिद के अधिकृत ज़मीन पे, तो उस मामले में अभी आप क्या कार्रवाई कर रहे हैं और उस पर क्या हो रहा है?
अ, रामनगर एरिया में अ, अवैध उत्खनन हुआ ऐसे हमें पता चला। उसके बाद अ, हमने वहाँ पे विजिट किया।
और रेलवे वालों को भी हमने पूछा, उन्होंने बोला कि पर्यावरण की परमिशन नहीं थी, उस वजह से हमारा उत्खनन रुक गया था और पर्यावरण परमिशन का वेट कर रहे थे तब तक चल रहा था। लेकिन हमने देखा कि हमें यहाँ से परमिशन दी दी नहीं थी। कलेक्टर ऑफिस से, माइनिंग ऑफिस से पूछा, वहाँ से भी परमिशन नहीं थी। तो हमने अभी तलाटी मंडा अधिकारी का अहवाल मंगाया है और पीडब्ल्यूडी और भूमि अभिलेख का जो है वो कितना उत्खनन हुआ उसका मेजरमेंट का अहवाल भी मंगाया है। और जो अहवाल आने के बाद उन्होंने जितना उत्खनन किया उस उत्खनन पे दंडात्मक कार्रवाई होगी।
जैसा कि एक महीने हो चुके हैं और मेरे ख्याल से 2020 से जो जानकारी हमारे पास में यहाँ पे कार्य शुरू था एसएमएस कंपनी द्वारा। तो सर अगर जिस हिसाब से एक महीने हो गए और अभी आने वाले समय में और भी समय लगेंगे अहवाल सादर करने में, तो इससे तो ये माना जा सकता है कि अगर जैसे जैसे समय बढ़ेगा तो एसएमएस कंपनी को एक मौका मिल जाएगा अपनी सेफ्टी के लिए, बचाने के लिए। तो सर एक महीने के बाद स्मरण पत्र आप दे रहे हैं, इससे पहले भी क्या दे सकते थे आप?
नहीं, अहवाल का वेट कर रहे थे हम, अहवाल आने का और तलाटी मंडा अधिकारी स्पॉट पंचनामा करने का वेट कर रहे थे। और अभी स्मरण पत्र देने के बाद पंद्रह दिन में आ जाएगा और कितना भी लेट हो जाए दंडात्मक कार्रवाई होगी जो होगी।
सर एक तहसीलदार एक जिम्मेदारी के आप पोस्ट पे हैं सर तहसील में, आपने तलाटी को दिया है अहवाल सादर करने के लिए, वो अपनी जगह ठीक है, लेकिन क्या एक तहसीलदार होने के नाते आप कभी साइड पे गए, कभी देखने गए कि क्या है, कि कितना वहाँ पे क्या हुआ है, किस तरीके से अवैध खनन हुआ है?
हाँ, मुझे पता चलने के बाद मैंने खुद विजिट किया और एग्जैक्ट कितना उत्खनन हुआ वो मेजरमेंट करने के बाद पता चलता है, तो इसलिए हमने मेजरमेंट के लिए पीडब्ल्यूडी और भूमि अभिलेख को भेजा है।
सर जैसा आपने नोटिस भेजा है कि आपको ये पता है कि वो एसएमएस कंपनी के चेयरमैन कौन है, फाउंडर कौन है, उसके मालिक कौन है, कहाँ ऑफिस है, क्या है चीज़ें आपको पता है? क्या जानकारी है आपको इस बारे में, एसएमएस के बारे में?
ऐसे एस एम एस के बारे में अभी जहाँ साखरा में वो ऑफिस वो नागराजन वगैरह वो ऑफिसर पता है, बाकी मेन फाउंडर और कंपनी कहाँ पे वो पता नहीं मुझे।
कुछ कुछ भी पता नहीं आपको?
हाँ, कुछ भी पता नहीं मुझे।
तो जैसा कि आपने देखा कि Pravin Dhanorkar जी यहाँ के तहसीलदार हैं और उन्होंने कहा है कि हम इस पे कार्रवाई करेंगे, लेकिन सवाल ये है कि कार्रवाई कब करेंगे और इस पे कितने करोड़ का या कितने लाख रुपए का इसमें अवैध खनन किया गया है, उस पर कितनी पेनल्टी बैठती है, आने वाले समय में हम देखेंगे। और इसके अलावा भी कई अहम मुद्दे इससे संबंधित हमारे पास अभी भी है जो हम आपको लेकर आते रहेंगे और आप तक हम बताते रहेंगे। हमारे साथ वीडियो जर्नलिस्ट अखिलेश भारद्वाज के साथ मैं वीर सिंह। Pravin Dhanorkar जी ने कहा कि हम इस पे पूरी कार्रवाई करेंगे और निष्पक्ष कार्रवाई करेंगे, लेकिन सवाल अभी भी उठते हैं। सवाल ये उठते हैं कि आखिर इस तरीके से गलत काम करने का साहस एसएमएस कंपनी को कैसे मिलता है, क्यों मिलता है और कैसे अपने मनमर्जी से राजस्व का नुकसान करते हैं और खनन करते हैं, या फिर भू माफिया बनने की कोशिश करते हैं। ये कंपनी किसकी है, क्या है, अगले एपिसोड में हम इसकी पूरी जानकारी आपको देंगे, क्योंकि ये कंपनी nagpur के एक बड़े पॉलिटिशियन की है और उसके भाई इस कंपनी के चेयरमैन हैं। इसकी पूरी जानकारी अगले एपिसोड में हम आप तक जरूर लेकर आएंगे। आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें INBCN NEWS अपने दोस्त वीर सिंह के साथ।